नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। 4 जून को लोकसभा चुनाव के परिणाम सामने आ गए, जहां एनडीए एक बार फिर से जीत हासिल करती हुई नजर आई, तो वहीं india alliance भी एनडीए से पीछे नहीं रही। जहां एनडीए के खाते में दो सौ बयानवे लोकसभा सीट, तो वहीं india alliance के खाते में दो सौ चौंतीस सीटें देखने को मिली, जिसके बाद दावा यहां पर किया जा रहा है कि जहां भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने का दावा कर रही है, तो वहीं india alliance NDA के कई सहयोगी दलों को अपनी तरफ लाने की फिराक में लगे हुए हैं। जैसे कि जनता दल यूनाइटेड प्रमुख नीतीश कुमार को साधने की कोशिश india alliance कर रहा है, तो वहीं तेलुगु देशम पार्टी के अध्यक्ष चंद्रबाबू नायडू को भी india alliance की तरफ लाने की कोशिश india alliance करता हुआ दिखाई दे रहा है। दरअसल आपको बता दें कि बिहार में जहां jdu पार्टी 12 सीटें, जहां आंध्र प्रदेश में देशम पार्टी यहां पर 16 सीटें जीतती हुई नजर आई, तो दावा किया जा रहा है कि अगर ये india alliance के साथ मिल जाते हैं तो एनडीए कहीं ना कहीं घाटे में चलता हुआ नजर आएगा, जिसके तहत india alliance सरकार बनाने में कामयाब भी हो सकता है। लेकिन इसी बीच एक और बड़ी खबर सामने आती है, जब भारतीय जनता पार्टी को एक और बड़ा झटका लगता है। झटका महाराष्ट्र से सामने आता है। दरअसल आपको बता दें कि महाराष्ट्र के Deputy CM devendra fadnavis ने लोकसभा चुनाव में भाजपा के अच्छा प्रदर्शन न कर पाने की जिम्मेदारी ली और इस्तीफे की पेशकश की है। आपको बता दा-, बता दें कि मीडिया से बात करते हुए कहा है कि हमें महाविकास अघाड़ी की तीन पार्टियों के अलावा एक नैरेटिव से भी लड़ना पड़ा। devendra fadnavis ने कहा कि मैं नेतृत्व से मांग करूंगा कि मुझे सरकार के कामकाज से मुक्त कर दिया जाए। उन्होंने कहा, मैं भागने वाला आदमी नहीं हूं, इस हार की जिम्मेदारी लेता हूं, जनता के बीच जाएंगे और नए सिरे से काम करेंगे। फडणवीस ने कहा कि मैं चाहता हूं कि भाजपा के संगठन को मजबूत करने में लग जाऊं। devendra fadnavis ने भाजपा की महाराष्ट्र इकाई की मीटिंग के बाद ये बात कही। आपको बता दें, भाजपा नेताओं की मीटिंग हुई थी, जिसमें लोकसभा चुनाव में आए नतीजों पर मंथन किया गया। राज्य में भाजपा को महज 9 सीटें मिलती हुई नजर आई, जबकि 2019 में महाराष्ट्र में भाजपा के खाते में 23 सीटें गई थी। भाजपा को इस बार लोकसभा चुनाव में बड़ा घाटा होता हुआ नजर आया है। जहां सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो 240 सीटों पर सिमटता हुआ दिखाई दिया है, तो वहीं कांग्रेस की बात करें तो 99 लोकसभा सीट यहां पर दर्ज करती हुई नजर आई हैं। अब ऐसे में दावा किया जा रहा है कि devendra fadnavis का इस्तीफे की पेशकश करना, तो वहीं दूसरी तरफ क्या नीतीश कुमार कोई बड़ा कदम अभी भी उठा सकते हैं या फिर नहीं।